आज बनाने जा रही हूं लेड़ी सॉक्स जिसके लिए देखिए मैंने ये दो कलर लिए हैं और इसमें 10 नमबर सलाई ली हुई है और 50 बन फंदे डाले हुए हैं इक क्या बन फंदे डाले हैं अब देखिए पहली रो यहां से मैं बॉर्डर बनाऊंगे इसमें एक फंदा उ आज एक उल्टे और एक सीधे का बॉर्डर मैं इसमें बनाऊंगे दोनों तरफ से इसको ऐसे ही बुनना है ये रो एक उल्टा बनाते हुए सीधा कम्प्रिट कर देखिए मैंने एक पूरी कर लिए है एक उल्टा और एक सीधा बुनते वए आप देखिए उल्टे साइड स इसे भी ऐसे ही इसको बुनेंगे दागा आगे एक उल्टा दागा पीछे एक सीधा यह देखिए एक उल्टा और एक सीधा बनाते हुए इस रो को भी कम्प्लीट कर लेंगे ऐसे और देखिए यहाँ पे मैं 20 रो का बॉर्डर डालूंगी वो मैं बना के उसके बाद मैं आप कम्प्लीट कर लिया है आप देखिए मैं यहाँ पे फंदे डिवाइट करूंगी अठारा फंदे इदर लोंगी अठारा इदर और पंदरा फंदे बीच में रखोंगी तो देखिए यहाँ से मैं पुनते हुए जाओंगी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्य जारे बारे तेरे चाओदर पंदरे सोले सत्रे और यह अठारे अठारा फंदे मैंने इदर रख लिए और देखिए अब मैं यहाँ पे एक मारकर डालूंगी यह देखिए यहाँ से एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारे बारे तेरे चाओदर और यह पंदरे यह देखिए पंदरे फंदे मैं बीच में ले रही हूँ इधर मैंने यह फंदे ऐसे ही छोड़ दिये और यहीं से यह देखिए एक रो उल्टी बनाते हुए 15 फंदों की कंप्लीट करोंगी यहाँ से कंप्लीट क और ही इधर बनाऊंगी मैं 15 फंदों में डेजाइन डालूए यह देखिए 1 2 और यह तीन, 3 फंदे मैंने सीधे बुने एक सिलिप किया और देखिए 1 2 3 फिर से एक सिलिप करेंगे 1 2 3 एक को अतार लेंगे उसके बाद फिर से देखिए एक interpersonal यह देखिए इस तरीके से यह पड़ी हैं इसको पलट लेंगे दागा पीछे करेंगे ये देखिए इधर से सीधा बुन दिया दागा फिर से पीछे एक बंद अतार लिया आगा आगे तीन भंदे सीधे फिर से दागा पीछे भंदे तीन फंदे सीधे ब्लैक वाले उतरा हुआ फंदा उतार रही हूँ मैं इस रो में भी यह देखिए इस तरीके से इसको कंप्रीट कर दिया मैंने आप देखिए यहां से यह मैं ग्रिन कलर लगाऊंगी इसको सीधा बनेंगे एक रो को सारे बंदे देखिए इस बंदे को भी बुन रही हूँ मैं यह वाला यह देखिए अब इस रो को मैं यहां से उल्टा बनाऊंगी गिरीन जब तागह लगांगी तो इसको उल्टा बनाऊंगी इसको अ इधर से कंप्रीट कर दो कि यह देखिए इस तरीके से अम मैं फिर से बलेक लगाऊंगी और देखिए तीन पंदे बुनोंगी पहले और देखिए उतरा गुब थन्दा फिर से यह वाला लाश्ट में तीन फंदे ये देखे इस तरीके से अब इधर से ये ब्लैक का बैक साइड करके सीधा बुनेंगे और उत्रावुआ फंदा बापस उतार लेंगे सेम इसी तरीके से इसको बुनना है दागा पीछे इस फंदे को बनाए और इसको सीधा बना अगर पीछे फंदा वतार लिया ये बागी तीन फंदे सीधे आप देखिए इसी तरह से मैं इसमें आगे डिजाइन डालूंगी और ये नौरों पूरी करूंगी दो हो गई है कंप्लीट करती हूं ये देखिए इस तरीके से मैंने इस बना के कंप्लीट कर ली है और देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ नौरों डाली है मैंने और आप अपने पैर के कोडिंगे कम जादा भी कर सकते हैं और देखिए आप यहां से मैं ये धागा लगा के और फंदे उठाऊंगे पूरे मैं ये देखिए जितने फंदे उठ जाएंगे इसमें इसली उतने ही उठाऊंगी मैं ये देखिए यहां से इस तरीके से दो तीन चार पांच छे साथ यहां तक उठा लेती हूँ इसी तरीके से यह देखें मैंने यहां पे 18 फंदे उठा लिए हैं उसके बाद इन फंदों को बुन के और इस कोने तक आऊंगे ऐसे फिर इस साइड उठाऊंगी यह देखें इस तरीके से मैंने यह जो फंदे डिजैन वाले हैं इनको इसी में बुन लिया है यह देखें इस तरीके से आप देखें यहां से मैं फंदे उठाऊंगी यहां से पूरे में यतने उठ जाएंगे 18 फंदे इदर भी उठाने है, 18 इदर उठाए हैं तो इसको उठा के complete करती हूँ, देखिए इसी सलाई में उठा लेंगे या फिर आप दूसरी सलाई भी लगा सकते हैं, यह देखिए, एक, दो, तेन, चार, उठा लेती हूँ, यह देखिए, इदर भी मैंने ठारा फंदे उठा लिए, आप यह फंदे हैं जो इनको में, जो जैसा है, उसको में बैसा ही बनूँँगी, एक उल्टा और एक सीधा इस तरीके से, ऐसे, इसको complete करती हूँ, यह देखिए, यहाँ पर मैंने बना के complete कर लिया, आप देखिए, इसको मैं इसी तरीके से पूरे फंदे बुनूँगी, यहाँ पर एक उल्टा है, एक सीधा और वापस एक उल्टा, इस तरीके से, पूरी रो मैं बना के complete करती हूँ, यहाँ तक, last तक, यह देखिए, इस तरीके से, मैंने यहाँ तक इसको बना लिया, एक उल्टा हो और सीधा, आप देखिए, इसको मैं सारे फंदों को एक उल्टा हो और सीधा बुनते हुए, इसमें रो बनाओंगी, जो भी रो बनेंगे आप यहां से अभी उल्टा और सीधे की ही बनेंगे यह देखिए यहां पर इस तरीके से एक उल्टा और एक सीधा बापस दागा आगे उल्टा फिर सीधा अब देखिए मैं इसको इसी तरीके से यहां पर दस रो बनाके कम्प्लीट करूंगे उसके बाद मैं दिखाऊँगी एक उल्टे और एक सीधे की इस तरीके से पूरा इदे के इधर भी उल्टा और सीधा है यह देखिए मैंने यह 10 रो यहाँ पर बनाके कंप्लीट कर लिए हैं और देखिए इस तरह से कंप्लीट हुई है आप देखिए यहां से लेके यहां जो 15 फंदे हैं यहां तक आती हूँ मैं बनाते हुए उल्टा और सीधा यह देखिए यहां तक मैंने इसको बुन लिया है आप देखिए मैं सिर्फ यहां पर 13 फंदे लूँगी जो मैं इसका सोल बनाऊंगी तो यहां से मैं अब उल्टा उल्टा बनूँगी एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारे बारे और यह 13 यह देखिए 13 फंदे लिये हैं मैंने और यहां पर बरावर बरावर फंदे मैंने रखे हैं अब देखिए यही से पलट लेंगे इसको और देखिए इस तरीके से बनाएंगे इस तरीके से बुनते हुए इसको कंप्लीट करेंगे यह देखिए इस फंदे के साथ इधर से एक फंदा लोंगी मैं यह देखिए दो का एक करूंगी ऐसे और यही से वापस पलट लोंगी इसको यह देखिए ऐसे इसी तरीके से मैं इसको एक भंदा ये और एक आगे से दो काई करते हुए इधर बनाऊंगी और देखिए इसी तरह से मैं इसको सोल को बनाते हुए कम्प्लीट करूँगी दोनों तरप से इसको ऐसे ही एक भंदा लेते हुए बुनना है ये देखिए एक ये और एक आगे से दो काई करते हुए यहाँ पर लाश्ट देखिए करीब 6 भंदे बचेंगे जब मैं दिखाऊंगे आपको इस रो में तीन का एक करूंगी मैं ये देखिए दो बीच वाले जो एड़ी के लिए मैं इसका सेफ दे रही हुए तो जो मैं यहाँ पर तेरा फंदे हुए उसमें से दो ले रही हुए और एक आगे से तीन का एक कर दिया ये से पलट लिया इसको इधर भी ऐसे ही करेंगे ये देखिए यहाँ पर दो ये और एक आगे से तीन का एक करते हुए दो लो गार आप ऐसे ही बुनेंगे इसको तीन का एक करते जाएंगे लाष्ट एक फंदा तक बुल लेंगे जब तक एक फंदा रह जाएगा उसके बाद यह देखिए इस तरह से लाश्ट में इधर एक बचा है दो बीच के बचे हैं तो इनको में लाश्ट में तीन का एक कर रही हूं यह देखिए लाश्ट तक इसको इस तरह से कर लिया मैंने यह यहां से बंद केवल यह इतना ही सिलागा यहां तक और अगर आप थोड़ा यह देखिए अम मैं इसको सिल्के कम्प्लीट करते हैं यह देखिए अम मैं यहां से इसको बंद करोंगे इस तरीके से इस तरीके से इसको यहां पर पक्का कर देंगे यह देखिए यह काफी खुल जाता है आरम से इसमें से पहर चला जाएगा और यहां से इसको पक्का करते हुए कम्प्लीट करोंगे धागा बापस थोड़ा से अंदर लाऊंगे कम्प्लीट करते हैं इसको यह देखिए मैंने यह बना के कम्प्लीट कर लिया यह देखिए बहुती प्यारी बनी हुई है देखिए बैक साइड भी काफी सिंदर आई है इसकी अब देखिए मैं इसमें फि दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, यह देखिए मैंने ग्यारे चेन बनाई, आप देखिए यहां से अगली चेन में से सिंगल क्रोस ही है, ऐसे इस बनाते हुए इसको कंप्लीट करेंगे, इस तरहीं बनाके कंप्लीट कर लिए, अब देखिए एक चेन फिर से बनाएंगे यहां पर पलट लेंगे, और देखिए अंदर के साइड जो है चेन उसमें बनाऊंगे, मैं पूरी चेन नहीं ले रही हूँ, हाप चेन ले रही दो, तीन, चार, पांच, छे, इस तरह से देखिए इसको कम्प्लीट करते हैं, अब देखिए फिर से चैन एक बनाएंगे, पलट लिया इसको, अब देखिए इस साइड की, नीचे के साइड से जो हाप चैन है उसमें से बनाएंगे, जैसे ही, यह देखिए, ऐसे, और देखिए, इसमें मैंने यह तीन रो, तीसरी रो बना ली है, दो रो और बनाऊंगे, ऐसे ही, पांच रो बना के दिखाते हैं, यह देखिए, इस तरीके से मैंने यह पांच रो बना ली है, एक, दो, तीन, चार, यह ऐसे गिनेंगे, तो पांच है, औ और एक इस तरीके से और आप कम ज्यादा भी इसमें कर सकते हैं एक दो तीन चार और यह पांच छटमी जो मैंने स्टार्ट की थी छहरो हो गई आप देखिए यहां से मैं गिरिन गलर का धागा लगा लूँगी और देखिए इस तरीके से इसकी किनारी बनाऊंगी एक बना ल कि यह देखिए यह जैसे हर एक मैं दो बार डवल क्रोशिया बनाते हुए यह देखिए जो कौने हैं उन्हें पर मैं एक चैनल लूँगी उसके बाद इदर को बनाऊंगी इस तरीके से यह देखिए दो दो बार बनाते हुए पूरा कम्प्रीट कर देंगी केवाल यहां पर एक चैनल लेनी है कौने पर जिस तरह से मैंने यहां लिए यह देखिए इस तरीके से मैंने बना लिया है अब इसको सिंगल क्रोशिया के साथ यहां पर अटेच कर देंगे एक बार और चेन निकाल देंगे इस दागे कट करेंगे और देखिए इस तरह से यह देखिए इस तरीके से इसको यहां से यहां से यहां से बान देंगे पहले अगर आप छोड़ा बड़ा करना चाहते हैं तो आप इसको छोड़ा बड़ा भी कर सकते हैं एक बार मैंने इसको बान दिया ये देखे इसको सेट कर देंगे ऐसे ये देखे ऐसे ये सेट कर दिया अब यहां से धागा लपेट देंगे ज्यादा सा धागा लपेट के थोड़ा सा ऐसे टाइट करते हुए लपेट देंगे यह देखे इस तरह से राउंड लगाते हुए और इसको ऐसे सेट करके यह देखे इसी धागे से इसको सुई से टांक देंगे यह देखिए इस तरीके से आप इसको यहां पर टक कर देंगे इस तरीके से कम्प्लीट करेंगे इसको